कस्रावत जन्पत की ग्राम पंचायत औहिर धामनोद में खेतों के आम रास्ते पर जल भरा हो जाने से ग्रामिनो को निकलने में परिशानी का सामना करना पर रहा है जीला पंचयत तक की हैं वहीं इस मामले में ग्रामिणों ने कस्रावत विधायक को भी अवगत कराया है लेकिन अभी तक इसका कोई निराकरण नहीं हो पाया है कस्रावत सेक्ल खान की रिपोर्ट पानी के जलब्राव के लेकर ग्रामिणों की समस्या है क्या कुछ के ना क्या है कि अभी सुबह से 6 बज़े से किसान लोग सरपंच के पास हम पंच है पंचायत की तरफ से प्रतिनिदी है यह लोग आया थे रोज की रोज आते हैं इनको बोलाया इन्होंने अवे दिया है अभी तो लोग किसानों ने चंदा एकटा करके कुछ पानी का जो भरा हो है उसको निकासी के लिए मसीन लगाई है तो इस रास्ते को लेकर आके जलब्रटी को जहां नी दे रहे हैं कोई अभी अभी तो बहुत आवेदिन भी दिये लेकिन आभी तक हमारी भी ने कोई सुन पर लाके मोके पर वहना करा अउगत करवा है उन्होंने बोला कि इसको पहले प्रात्मिक्ता से लेंगे लेकिन अभी तक कोई भी भूसे भी नहीं हो रहा है और जिला पंचायद भी गये थे बाकि वहाभी कोई इसा राशी का या कुई सी प्रकार की स्विक्रती पंचायद में भी नहीं है पानी तो बैंकर पारेशानी आ रही है आप देख रहे हम सुबस हैं पर खड़े साथ में मसील लगाई है कि चलो ठीक है आज निकासी के लिए पानी भरा है और कोई इसको ध्यान ने दे रहा पंचायद सर्पंज जिला पंचायद क्या कस्रावत यह तो साल बर भेता है बंदिन दिन रहता है यह पानी उपर से आ रहा पाड़ी एरिया है यह रास्ता महत पूर जाता है हां महत इसकुल को बच्चे आते हैं यहां से निकलते हैं रोड डेली उनको परिशानी पड़ते है बेल गड़ियों को परिशानी पड़ती है पुरा गाउं को तकलीव है इस पर कोई ध्यान ने दे रहा यह आज का नहीं है अगली पंचायद में हमने सिकाई के जब भी आम परिशानी सुनवाई है जन्पत में देख और पांधार पहले रोड देदेंगे कर दिए तो अमारे फुलिया देदेंगे फुलिया का बोला है तो अब फुलिया का अभी निराकन होया नहीं क्या देगणा देगरा मिआदो हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल बिना पुले